टाटा की सफारी, महिंद्रा की X U V seven double O और महिंद्रा की स्कॉर्पियो, उसके कंपैरिजन में है ये एम जी की Hector plus. ये बहुत ही ज़्यादा हाईटेक सी कार है, इतनी हाईटेक कार वो सारी गाड़ियाँ नहीं है। अडास का लेवल तो आपको X U V seven double O में मिल जाता है और अडास इसके अंदर भी, बट फिर भी जो ये गाड़ी है काफ़ी हाईटेक है। नया मॉडल आप ये देख रहे हो जो कंपनी ने अभी इसका फेसलिफ्ट किया है। सारी चीज़ें बताऊंगा कंपनी ने क्या क्या चीज़ें इसके अंदर नई कर दी है। Style, shine, smart, smart pro, sharp pro और सेवी प्रो, ये सारे वेरिएंट्स आते हैं। Top of the line variant आप ये देख रहे हो इसका सेवी प्रो। भाई देखने में ना काफ़ी तगड़ी सी लग रही है और इंटीरियर में जैसे देखोगे ना इस गाड़ी को भाई बहुत ही ज़्यादा हाईटेक सी ये लगती है। जो इसकी आप एक ग्रिल देख रहे हो ना, बेसिकली कंपनी ने इसको चेंज कर दिया है और जो इसका फ्रंट बम्पर है उसको भी कंपनी ने चेंज कर दिया है। 360 डिग्री कैमरा गाड़ी के अंदर मिल जाता है, एडास का लेवल 2 इसके अंदर मिल जाता है, एलईडी सीक्वेंशियल इंडिकेटर्स हैं, एलईडी हेडलाइट्स है एंड एलईडी ही गाड़ी के अंदर में फॉग लाइट्स मिलती है। फ्रंट से अब इसकी लुक ना जो रेडिएटर ग्रिल बोल्ड होने के बाद में भाई काफ़ी भरी भरी सी गाड़ी लग रही है, काफ़ी तगड़ी सी लग रही है। 18 इंच के गाड़ी के अंदर में डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिलते हैं, जिनका टायर सेक्शन मिलता है 215, 55 और 18 इंच का। गुडईयर के टायर बेसिकली आते हैं, फ्रंट एंड रियर दोनों ही गाड़ी के अंदर में डिस्क ब्रेक मिल जाता है। साइड में देखोगे तो आपको क्रोम में क्लैडिंग्स भी मिल जाएंगी। ORVM के नीचे 360 डिग्री कैमरा भी मिल जाएगा। और इस गाड़ी के अंदर ना एक फर्स्ट इन सेगमेंट एक चीज़ मिलती है, जैसे ही गाड़ी को आप अप्रोच करोगे गाड़ी आपकी अनलॉक हो जाएगी और जैसे ही आप गाड़ी से दूर जाओगे आपकी गाड़ी ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगी। ड्राइवर पैसेंजर दोनों साइड में आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाते हैं, पैनोरामिक सनरूफ भी मिल जाती है, मेटल की गाड़ी के अंदर में रूफ रेल्स आती है और शार्क फिन का एंटीना भी जो है गाड़ी के अंदर में मिल जाता है। साइड प्रोफाइल में से आपको ना ऐसे कोई मेजर चेंज का पता नहीं चलेगा, फ्रंट से और रियर से यहाँ से ही ज़्यादा चेंज किया गया है। अब इसकी आप ये टेल लाइट देख रहे हो, कनेक्टिंग टेल लाइट भाई देखने में काफ़ी तगड़ी लग रही है ये। डिफॉगर वाइपर दोनों चीज़ें मिल जाती हैं और जो इसका रियर बम्पर है ना वो भी कंपनी ने नया चेंज कर दिया है। पीछे भी जाहिर सी बात है आपको पार्किंग सेंसर मिल जाएंगे, आगे भी पार्किंग सेंसर है। फर्स्ट इन सेगमेंट इस गाड़ी के अंदर में क्या है, आपको इलेक्ट्रिक टेलगेट मिल जाता है। तीनों रो अप होने के बाद में आपका काफ़ी अच्छा सा स्पेस इसके अंदर में बच जाता है। जैसे आप इस गाड़ी की थर्ड रो की सीट को डाउन करना चाहते हैं ना तो वो यहाँ पीछे से ही हो जाती है और सारी टूल किट्स वगैरह जो हैं आपको यहाँ पे नीचे रखी हुई मिलेंगी। एलईडी में गाड़ी में बूट लैम्प भी जो है प्रोवाइड हो जाता है। अभी देखो इसकी थर्ड रो में डाउन करके दिखाता हूँ, काफ़ी तगड़ा सा स्पेस इसके अंदर बन जाता है। सेफ्टी में इस गाड़ी के अंदर में 6 एयरबैग्स मिलते हैं, ABS, EBD, brake assist, traction control, hill descent control और ESP, ये सारी चीज़ें गाड़ी के अंदर में मिल जाती हैं। अब ना गाड़ी के इंटीरियर्स में दिखाता हूँ कि कंपनी ने क्या क्या चीज़ें चेंज कर दिया है। जैसे आप इस गाड़ी के पहले यहाँ साइड में से स्टार्ट करते हैं, एम्बिएंट लाइट गाड़ी के अंदर मिल जाती है, इन्फिनिटी के 8 स्पीकर्स गाड़ी के अंदर मिल जाता है, एम्पलीफायर और सबवूफर भी मिल जाता है। यहाँ पे चारों पावर विंडो के स्विचेज हैं। यहाँ पे ही गाड़ी में साइड में ना जो डोर हैंडल्स हैं वहीं पे लेदर का वर्क मिलेगा और हर एक जगह पे हार्ड प्लास्टिक है।
लेदर अपहोल्स्ट्री काफ़ी अच्छी दे रखी है भाई, टाइम के साथ गंदी नहीं होगी ये। ड्राइवर को ड्राइवर दोनों साइड में आपको इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल वाली सीट मिल जाती है। जो को ड्राइवर है ना वो फर्स्ट इन सेगमेंट आप लोगों को मिलती है। अभी गाड़ी के इंटीरियर बता दें, यहाँ पे आपको ओ आर वी एम कंट्रोल्स मिल जाते हैं, लाइट के कंट्रोल हैं एंड इसकी टेल गेट को ओपन करने के लिए, हुड खोलने के लिए एंड इसकी फ्यूल लिड को ओपन करने के लिए स्विच यहाँ पे दिया हुआ है। गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील जैसे देखोगे तो ये आपको लेदर रैप में मिलता है, फ्लैट बॉटम आता है बेसिकली ये। इस साइड में आपको क्रूज कंट्रोल से रिलेटेड सारे कंट्रोल है, अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल भी इसके अंदर मिल जाता है। और जैसे एडास लेवल टू है ना तो सारी चीज़ें हैं। इंजन स्टार्ट स्टॉप का स्विच बेसिकली यहाँ पे दिया हुआ है और इस साइड में इसके म्यूजिक से रिलेटेड कंट्रोल्स आप लोगों को मिल जाते हैं। अब इस गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखोगे ना तो ये आपका फुली डिजिटल हो चुका है, जो कि पहले नहीं आता था। भाई देखने में ना काफ़ी बढ़िया है। अभी गाड़ी अंदर खड़ी है तो भी भाई ग्लेयर वगैरह तो जाहिर सी बात है बाहर जाएगी ना तो बिल्कुल भी फील नहीं होगी। Steering wheel tilt and telescopic दोनों फंक्शन के साथ में आ जाता है इसके अंदर में। और जैसे देखो गाड़ी के अंदर में ऑटो हेडलैम्प्स मिल जाती हैं, ऑटो वाइपर्स मिल जाते हैं और इसके हेडलैम्प में ना अपने आप एडजस्ट होते हैं। जैसे मान लो आगे से ट्रैफिक आ रहा है तो अपने आप ही लो बीम में हो जाएंगे और फिर जैसे ट्रैफिक क्लियर होगा हाई बीम में हो जाएंगे। अब इसका डैशबोर्ड देखो, ये कंप्लीटली चेंज है। ऊपर वाला जो भी पार्ट है सारा आपको लेदर में दिया गया है, बाकी नीचे वाला जो भी पार्ट है सारा हार्ड में दिया गया है। इसके अंदर अब नई चौदह इंच की ये टच स्क्रीन डिस्प्ले हो गई है, जो कि आपकी हिंदी में भी काम करती है, पंजाबी में भी काम करती है, तमिल में भी काम करती है। जैसे आप इसको बोलोगे ना भाई उन्नीस पे टेम्परेचर सेट कर दो तो उस पर सेट कर देगी। वायरलेस चार्जिंग भी जो है गाड़ी के अंदर में मिल जाती है और यहीं से ही जो है आप इसकी पैनोरामिक सनरूफ खोल सकते हैं। ओपनिंग काफ़ी वाइड है और पूरा पीछे तक गाड़ी में ग्लास दिया जो कि देखने में काफ़ी बढ़िया है। जो ये है इसका गियर नॉब बिल्कुल छोटा सा है। ड्राइवर पैसेंजर दोनों वेंटिलेटेड सीट्स आप लोगों को जो है मिल जाती है। और यहाँ पे इसके ट्रैक्शन कंट्रोल का स्विच दे रखा है, हैजार्ड लैंप का, ये इसके रियर एसी के लिए और फ्रंट पार्किंग सेंसर के लिए। इसकी की देखने में कुछ इस तरीके की मिलेगी, लॉक अनलॉक और इसकी टेलगेट को ओपन करने के लिए स्विच मिल जाता है। इलेक्ट्रिक जो पार्किंग ब्रेक आएगा ना वो इसके सीवीटी वाले ट्रांसमिशन में आएगा। ऑटो आईआरवीएम गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं। यहाँ पे सारे सनरूफ से रिलेटेड कंट्रोल्स हैं और आपको सनग्लास होल्डर भी जो है गाड़ी में मिल जाता है। एलईडी आपको गाड़ी के अंदर में लैंप्स मिलते हैं। जो इसका ग्लो बॉक्स है ना भाई डिसेंट साइज का मिलता है और ये कूलिंग फंक्शन के साथ में नहीं आता है। पैसेंजर साइड सनवाइजर में आपको मिरर लैंप दोनों चीज़ें मिल जाती हैं और ड्राइवर साइड सनवाइजर में भी आपको मिरर और लैंप दोनों चीज़ें मिल जाती हैं। भाई कंफर्ट वाइज गाड़ी में बहुत ही बढ़िया है, पूरी बढ़िया सी विजिबिलिटी आती है। जैसे सबसे तगड़ी सी जो पोजीशन आती है ना भाई वो स्कॉर्पियो में आती है। स्कॉर्पियो वाली पोजीशन किसी भी गाड़ी में नहीं आती है। ये आपको किस टाइप की लगेगी, X U V seven double O हुई या फिर अपनी टाटा की सफारी, टाटा सफारी के अंदर भी काफ़ी बोल्ड बोल्ड सी आती है। पीछे की तरफ में आपको एयर के वेंट्स मिल जाते हैं और नीचे की तरफ में देखोगे तो आपको चार्जिंग के लिए यूएसबी का शॉक किट भी मिल जाता है। और जैसे इसकी सीट को रेक्लाइन करना चाहते हैं तो यहाँ से होती है भाई, कोई हैंडल नहीं दे रखा है, ये स्ट्रैप सी ही जो है इसके अंदर में दे रखी है।
पीछे की तरफ में आपको और क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं, आर्मरेस्ट मिल जाता है दो ग्लास होल्डर के साथ में, तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं, बीच वाले बंदे के लिए टू पॉइंट सीट बेल्ट है और बाकी जो साइड में दो बंदे बैठे उनके लिए थ्री पॉइंट सीट बेल्ट है। ये वाला पार्ट देख रहे हो ना, ये स्ट्रैप जो है ये सीट को डाउन करने के लिए, वो मैं आपको दिखाऊंगा क्या चीज़ डाउन करने के लिए है। नी रूम लेग रूम जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, बट इन सीटों को ना आप आगे नहीं आगे पीछे नहीं कर पाओगे। पीछे से कुछ ऐसा लगता है इस गाड़ी का डैशबोर्ड देखने में काफ़ी अच्छा सा ये लग रहा है भाई डैशबोर्ड, मतलब पूरी हाईटेक सी है। इन्फिनिटी के ट्विटर्स और स्पीकर्स पीछे भी मिल जाते हैं, आठ स्पीकर का अरेंजमेंट आता है, चार स्पीकर्स हैं एंड चार ट्विटर्स हैं, चारों डोर्स पे ही गाड़ी के अंदर में प्लेस किए गए हैं। इस गाड़ी के अंदर में आठ कलर की एम्बिएंट लाइट भी मिल जाती है जिसको आप वॉइस कमांड से चेंज कर सकते हैं। अभी आपको ना सीट फ्लैट फोल्ड करके दिखाता हूँ मैं। ये देखो, फ्लैट फोल्ड करने के लिए आपको आगे वाली स्ट्रैप को खींचना होगा और फिर यहाँ पे नीचे आप सामान भी रख सकते हैं एंड जो इसकी सीट है उसको रिक्लाइन कर देंगे। अब जो भाई पीछे वाली सीट को, थर्ड रो की सीट को भी आप डाउन कर दोगे ना तो काफ़ी लाजवाब सा स्पेस हो जाएगा, मतलब बिल्कुल ही फ्लैट फोल्ड हो जाएगी ये। सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीटें गाड़ी के अंदर मिल जाती है। फोर्टी स्प्लिट की जो सीट है वहीं से ही आप इस गाड़ी के अंदर में पीछे जा सकते हैं। ये ना इसका रेकलाइन भी करना पड़ेगा तब जाके थोड़ा अच्छा सा होगा। ये देखो पाँच सात का बंदा जो है इस गाड़ी में पीछे मैंने बैठा दिया है, क्योंकि भाई एवरेज इंडियन की हाइट देखोगे तो पाँच सात की रहती है। पीछे की तरफ में भाई उन उसको ना कंफर्ट काफ़ी सही लगा। जो नी रूम है भाई काफ़ी ठीक इसके अंदर मिल जाता है, मतलब थर्ड रो के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, ठीक इसके अंदर में मिल जाता है। अंडर थाई सपोर्ट जाहिर सी बात है पुअर मिलती है गाड़ी के अंदर में। पीछे एयर के वेंट्स मिल जाते हैं जिनको आप फ्लो भी कंट्रोल कर सकते हैं। ग्लास होल्डर भी जो है गाड़ी में पीछे की तरफ में मिल जाता है। एयर के वेंट दोनों साइड में दे रखे हैं और इस साइड में मिल जाता है आपको यूएसबी अपने फ़ोन वगैरह को चार्ज करने के लिए। ओवरऑल कहने का मतलब ये है पीछे का कंफर्ट गाड़ी में बिल्कुल बढ़िया दिया गया है। इंजन आप लोग को बताऊं तो 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन आएगा जो कि आपकी 143 PS of power produce करेगा और 250 Nm of torque, six speed manual और सीवीटी के साथ मिल जाएगा। फ्यूल टैंक कैपेसिटी 60 लीटर आएगी गाड़ी के अंदर में। और जो 2 लीटर का टर्बोचार्ज डीजल इंजन आएगा वो 170 PS of power produce करेगा और 350 Nm of torque ये प्रोड्यूस करेगा। तो गाइस यही सब कुछ था आज की इस वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल में सब्सक्राइब करना। Take care bye and thank you so much.